Assamalikum, welcome back to my channel. I hope आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आप लोगों की दुआओं से मैं भी ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। तो गाइज़ आज जो मेरा व्लॉग है वो है शॉपिंग से रिलेटेड। तो आज जो है मैं रमज़ान की शॉपिंग करने आई हूँ। तो I hope आप लोगों को पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और मेरी वीडियो को पूरी देखिएगा। तो जी आज मैं करने आई हूँ रमज़ान की शॉपिंग। मेरी कुछ चीज़ें मिसिंग थी वो लेने आई हूँ, तो आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। इंशाल्लाह आप लोगों को भी पसंद आएंगी। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो मुझे ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि किस किस ने अपने रमज़ान की शॉपिंग कर ली है और कौन कौन अभी रहता है, क्योंकि अब तो माशाल्लाह से थोड़े ही दिन रह गए हैं रमज़ान को। इंशाल्लाह खैर से अल्लाह सबके रोज़े कबूल फरमाए, सबके रोज़े अल्लाह ताला कबूल फरमाए, आमीन आमीन। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन कौन शॉपिंग के लिए रह गया है, क्योंकि यहाँ पे तो आपको पता है कि वीकेंड ही मिलता है। नेक्स्ट वीकेंड इंशाल्लाह रमज़ान शुरू हो जाएगा, तो यही वीकेंड था शॉपिंग के लिए। तो जो चीज़ें मेरी मिसिंग थी रमज़ान से रिलेटेड वो मैं आज शॉपिंग करने आई हूँ और आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो ये यहाँ का जो है एक जो है शॉप्स हैं, यहाँ पे आपको हर किस्म की आप साइडों में देख सकते हैं कि हर किस्म की यहाँ पे शॉप आपको मोबाइल की हर तरह की आपको यहाँ पे जो है ना पूरी एक तरह से ये मार्केट बनी हुई है। आप लोगों को यहाँ पे हर तरह की चीज़ मिल जाएगी। मतलब इधर इंटर हो जाए तो जिस शॉप पे आपको जाना है, जो चीज़ आपको लेनी है वो बआसानी आप लोगों को मिल सकती है। तो यहाँ पे जो है मैं थोड़ी सी जो चीज़ें हैं वो बाय करूँगी, आप लोगों के साथ में शेयर भी करूँगी। और आप लोगों से प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी करें और मेरी वीडियो को पूरी देखा करें और मुझे कमेंट करके बताया करें कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसे लगी। और आज मैं आपको बताती चलूँ, यहाँ पे जो है sunnyday है। यहाँ के लोग तो sunnyday बहुत पसंद करते हैं क्योंकि बारिश बहुत बारिश ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से फिर जब sunnyday होता है तो यहाँ के लोग बहुत पसंद करते हैं। और जैसे आज आप लोग देख रहे हैं मौसम भी बहुत अच्छा हुआ हुआ था, sunnyday था। तो अब चलते हैं हम लोग अपनी ग्रॉसरी की तरफ। तो कुछ चीज़ें हैं वो लेती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ। और आप लोग भी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि किस किस ने रमज़ान की जो है ना शॉपिंग कर ली है। तो ये मैं आपको पूरा एक तरह से जो है ना व्यू दिखा रही हूँ यहाँ का। देखें कितना खूबसूरत व्यू है और कितने अच्छे तरीके से सबने अपनी अपनी लाइन में पार्किंग खड़ी की हुई है। तो यहाँ पे जो है ना बहुत ही खूबसूरत मौसम हुआ हुआ था, बहुत प्यारा, मतलब कह सकते हैं आपके ना गर्मी थी इतनी ना सर्दी थी इतनी, बस नॉर्मल था। और आप जो है इस मौसम में अच्छे से वॉक करें, बीच में जाएं और इस तरह अच्छा मौसम था।
तो रमज़ान के, रमज़ान से रिलेटेड मैं आप लोगों को यही कहूँगी कि प्लीज़ आप लोग रमज़ान में तो मुझे पता है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम सब लोगों की यही कोशिश होती है कि हम लोग पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ें, कोई नमाज़ मिस ना हो, अल्लाह ताला की इबादत करें, लेकिन प्लीज़ ऐसा नहीं होता, सिर्फ रमज़ान में ही नमाज़ नहीं है, हमें पूरे साल पूरा महीना हर महीना अफज़ल है, हर महीना अफज़ल है। तो हमें चाहिए कि हम लोग हर महीने मतलब बारह के बारह महीने अल्लाह ताला के जो हैं वो अफज़ल होते हैं, ये नहीं कि सिर्फ रमज़ान ही है, बारह के बारह महीने अफज़ल हैं। तो आप प्लीज़ कोशिश किया करें, ट्राई किया करें कि आप लोग भी नमाज़ पढ़ने की आदत डालें और वैसे ही इबादत करें जैसे हम लोग रमज़ान में करते हैं। अल्लाह ताला हम सबको, मेरे समेत अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक दे, आमीन आमीन। तो और अब जो है मैं आप लोगों को यहाँ का जो है ना थोड़ा सा मैंने पूरा व्यू तो करवा दिया है। अब मैं आप लोगों को जो है ना वो यहाँ पे एक्चुअली में जो है ना पार्किंग करना पार्किंग करना बहुत मुश्किल तो नहीं, बस ये होता है कि यहाँ पे रश बहुत होता है जिसकी वजह से पार्किंग मिलना बहुत मुश्किल होता है, तो वो थोड़ा सा थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। तो ये जो है मैं यहाँ पे आ चुकी हूँ। अब देखें ये एक ही स्टोर है, यहाँ पे मुझे सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो है मैट्स हैं, ये मैं थोड़ा मैट वाले एरिया में आई हूँ, मैं थोड़ा सा आप लोगों को पूरा टूर करवा रही हूँ। यहाँ पे मैट्स हैं, बेड शीट्स हैं, टॉवल्स हैं, हर चीज़ आप लोगों को यहाँ पे जो है ना, हर चीज़ आप लोगों को जो है ना आसानी से मिल जाएगी। ये टॉवल्स हैं और इसी तरह उन्होंने ये देखें यहाँ पे जो है किचन की चीज़ें हैं, यहाँ पे जो है सारे मतलब आप लोगों को यहाँ पे हर तरह की आसानी से चीज़ मिल जाएगी। आपको ये नहीं होता कि अभी इस शॉप पे आए हैं तो अभी हमें दूसरी शॉप पे जाना पड़ेगा, तो यहाँ पे आप लोगों को आसानी से मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए कितने प्यारे प्यारे जो है वो कटिंग बोर्ड्स हैं, तो मैंने कहा मैं अपने व्यूवर्स के साथ भी शेयर करती हूँ। तो आई होप आप लोगों को पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगे। सामने बहुत ही हर किस्म के जो है ना फ्राई पान लगे हुए हैं और तरह तरह के डिज़ाइन के लगे हुए हैं। ये स्टील में लगे हुए हैं, उस साइड में जो है नॉन स्टिक इस तरह सब के आपको हर तरह के मिल जाएंगे, छोटे साइज़ बड़े साइज़, हर तरह के फ्राई पान जो है ना आपको सेंटीमीटर के लिहाज से यहाँ पे आसानी से मिल जाते हैं। तो आपको एक शॉप से दूसरी शॉप नहीं जाना पड़ता। लेकिन यहाँ पे डिज़ाइन भी बहुत खूबसूरत है, यहाँ पे कलर कलर भी बहुत खूबसूरत होते हैं फ्राई पान के। देखें हर तरह के हैं, लेकिन ये सारे अलग अलग हर किसी के ब्रांड का जो है ना उस तरह के सारे पड़े हुए हैं। तो यहाँ पे आप जब अंदर चले जाएँ ना तो आप किसी चीज़ को ना नहीं कह सकते भाई ये चीज़ खूबसूरत नहीं है, ये नहीं अच्छी, ये नहीं अच्छी, सब कुछ बहुत अच्छी होती है। मुझे तो हर चीज़ ही पसंद आ रही होती है, मैं तो कहती हूँ ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, लेकिन क्या करूँ, लेना तो वही है जो मुझे ज़रूरत है।
एनीवे anyway, तो यहाँ पे जो है मुझे चाहिए भी फ्राई पान ही था तो मैं लेने ही फ्राई पान आई थी यहाँ पे। तो अभी मैं यहाँ पे ढूंढ रही हूँ कि मैं कौन सा लूँ जो से मेरे लिए सही रहेगा क्योंकि इसमें बाकायदा सेंटीमीटर लिखा होता है ना मुझे इतना बड़ा चाहिए था। आ, मुझे ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर का चाहिए था वो मैं देख रही थी कि अगर वो मुझे मिल जाता है तो वो मैं ले लेती हूँ। तो आप लोग भी मुझे बताइएगा कि आप लोगों ने ग्रॉसरी वगैरह या शॉपिंग वगैरह या ग्रॉसरी सब कुछ आप लोगों ने कर लिया कि नहीं? यहाँ पे देखें कितने खूबसूरत गिलास लगे हुए थे। और ये जो है मैं लेके गई हुई हूँ, लेकिन अभी जो है ना नए डिज़ाइन के आते हैं तो वो भी मैं ले जाती हूँ। बस मेरी आदत है, मुझे जो है ना गिलास और ये किचन से रिलेटेड चीज़ें मुझे बहुत पसंद है। मुझे बताइएगा, आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि आप में से किस किस को इस तरह किचन की शॉपिंग करने का बहुत शौक़ है, मुझे तो बहुत है। एनीवे तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी कर दें और आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसी लगी मेरी वीडियो और आगे अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें। तो ये जो है कुछ जैसे आप लोग बेसन, चावल वगैरह रखते हैं तो ये कंटेनर टाइप हैं, वैसे बने हुए हैं। कंटेनर है जिसके अंदर आप लोग चीज़ें वगैरह जो है ना वो डाल के आप उसको सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है देखिए यहाँ पे जो है ना जैसे मसालों के डब्बे होते हैं ना तो ये वो हैं डिफरेंट चीज़ें हैं। तो जाल है, जैसे आप जैम वगैरह बनाते हैं तो ये उसके लिए आप रख के उसमें सेव कर सकते हैं। यहाँ पे टोकरियाँ हैं, यहाँ पे आपको मैंने बोला है ना कि एक ही शॉप से आपको हर चीज़ मिल जाएगी, ठीक है? आसानी से स्टोरेज की चीज़ें यहाँ पे ज़्यादा होती हैं कि आप स्टोरेज करके रख लें यहाँ पे ज़्यादा। तो यहाँ पे जो है ये बेडरूम का एरिया आ जाता है, यहाँ पे ये सारी उस साइड पे बेडशीटें लगी हुई हैं, इस साइड पे पिलो लगे हुए हैं और पिलो के साथ आपको ये बेडशीटें हैं, पिलो ये पूरी रो जो है ना ये इनकी बेडरूम से रिलेटेड है, ठीक है? तो ये भी मैं यहाँ से ही शॉपिंग करती हूँ, मुझे तो यहाँ की क्वालिटी और मुझे तो यहाँ की चीज़ें बहुत पसंद है। है एक्सपेंसिव है लेकिन अच्छा है, बहुत अच्छा है, मुझे तो पसंद है। तो जो यहाँ पे शॉपिंग करते होंगे उनको तो पता ही है। एनीवेज़ यहाँ पे जो है अब मैंने आपको एक तरह से पूरा ही जो है वो व्यू करवा दिया यहाँ का, आपको दिखा दिया। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को जो है ना आप लोग देख लेते हैं और देख के चले जाते हैं और लाइक और सब्सक्राइब तो करते नहीं हैं। प्लीज़ कर दिया करें, क्या हो जाता है अगर लाइक सब्सक्राइब कर देंगे तो आप लोगों का क्या हो जाएगा। तो आप लोग प्लीज़ कर दिया करें। और आई होप आप लोगों को मेरा ये व्लॉग अच्छा लग रहा होगा। बस ये छोटा सा था, बस मैं स्टोर में आई थी, मुझे आ, बताया मैंने आपको आ, जो है वो लेना था फ्राई पान तो मैंने लेने आई थी। तो गाइज़ ये थी मेरी छोटी सी वीडियो। आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं आपके साथ में एक नई वीडियो के साथ, एक नए व्लॉग के साथ। तब तक तब तक के लिए आप अपना और अपने घर वालों का सबका ख़ास ख्याल रखें और अपना भी ख़ास ख्याल रखें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।